Welcome to our channel. आज हम लोग स्टडी करेंगे Conservation of Mechanical Energy. तो हम लोग देखेंगे कि ये क्या होता है, Conservation of Mechanical Energy क्या होता है, कहाँ पर इसको अप्लाई करते हैं, इसके अप्लाई करने का क्या कंडीशन है, और इस पे कुछ इंपॉर्टेंट जो एग्जाम्पल है उसको भी हम देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग आज क्या देखेंगे, Conservation of Mechanical Energy. क्या देखने वाले हैं हम लोग, Conservation of Mechanical Energy. एक जो कंजर्वेशन है बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, तो इसको हम देखेंगे। तो हमने थर्ड लेक्चर में जो हमारा Work Energy And Power का जो थर्ड लेक्चर था उसमें हमने डिस्कस किया था Work Energy Theorem. तो ये बेसिकली जो Conservation of Mechanical Energy है ये क्या है, Work Energy Theorem का ही क्या है, एक स्पेशल फॉर्म है। तो Work Energy Theorem क्या होता है सबसे पहले हम वो देखते हैं। क्योंकि हमें पता है कि जो Work Energy Theorem है, Work Energy Theorem वो क्या होता है कि वर्क डन, या ऐसे आप बोल दो कि जो नेट वर्क होगा वो क्या होगा, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर होगा। किसके काइनेटिक एनर्जी, ऑब्वियसली बॉडी के काइनेटिक एनर्जी के बराबर। या इसको हम दूसरे फॉर्म में भी लिख सकते हैं। इसको समझने का एक और तरीका क्या है कि work done by all forces on a body वो किसके बराबर होगा, change in kinetic energy of that body, change in kinetic energy of that body के बराबर होगा। यही क्या है, Work Energy Theorem है। और मैंने आपको बताया कि जो Work Energy Theorem है, जो बेसिकली हमारा जो Conservation of Mechanical Energy है वो क्या है, एक स्पेशल केस है किसका, Work Energy Theorem का। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं इसको, अगर मैथमेटिकल फॉर्म में लिखे, फॉर्मूले के फॉर्म में लिखे, तो वर्क किसके किसके वजह से हो सकता है, कंजर्वेटिव फोर्स हो सकता है, नॉन कंजर्वेटिव फोर्स के द्वारा वर्क हो सकता है, एक्सटर्नल फोर्स जो हम अप्लाई करते हैं उसकी वजह से वर्क हो सकता है, और स्यूडो फोर्स। ये चार तरह के फोर्सेस की वजह से क्या होगा, वर्क होगा। तुम इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो कि work done by conservative force, work done by non conservative force, work done by external force, work done by pseudo force.
ये सारे जितने भी फोर्स है सबकी वजह से वर्क डन वो किसके बराबर होगा, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर होगा उस बॉडी का। तो यही क्या है, मेन कंसेप्ट है। इसी में हम क्या करेंगे, एक स्पेशल केस लेंगे और वही केस को हम क्या बोलेंगे, Conservation of Mechanical Energy. तो केस क्या होता है वही हमें देखना है। इसको अगर हम थोड़ा सा डिफरेंट फॉर्म में लिखे तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि work done by non conservative force, work done by external force plus work done by pseudo force, ये किसके बराबर होगा, change in kinetic energy minus work done by conservative force, ये इसके बराबर होगा। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात है जो हमने potential energy में बताया था कि वो जो चेंज इन जो potential energy होता है वो क्या होता है, minus work done by conservative force होता है। तो यहाँ हम क्या करेंगे, यहाँ बेसिकली ये जो जितने भी फोर्सेस है एक्सेप्ट कौन सा, कंजर्वेटिव फोर्स, उसको हम ऐसे लिख सकते हैं change in kinetic energy minus of work done क्या होगा, चेंज इन potential energy. तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, थोड़ा सा और डिफरेंट फॉर्म कर दे, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ये क्या हो गया, kinetic energy, change in kinetic energy कैसे लिख सकते हैं, kinetic energy final minus kinetic energy initial plus potential energy final minus potential energy initial. तो इसको अगर हम थोड़ा सा ये कर ले, सजा ले, तो हम कैसे लिख सकते हैं, kinetic energy final plus potential energy final minus kinetic energy initial plus potential energy initial. इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। चलिए ये वाला पोर्शन मिटा देते हैं हम। तो हमने देखा कि work done by non conservative force, work done by external force, work done by pseudo force क्या आया, kinetic energy plus potential energy final minus kinetic energy plus potential energy initial. तो इसको जो काइनेटिक एनर्जी प्लस जो potential energy होता है उसको हम क्या बोलते हैं, mechanical energy बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, mechanical energy. तो mechanical energy क्या होता है, अगर हम बोले कि mechanical energy क्या होता है, या फिर आप इसको ही बोल दो ये हमारा mechanical energy है, तो mechanical energy क्या होता है, kinetic energy plus potential energy का जो समेशन होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, mechanical energy बोलते हैं। तो हम यहां पे बोल सकते हैं क्या, यहां पे हम क्या बोल सकते हैं, कि work done by non conservative force, work done by external force plus work done by pseudo force वो किसके बराबर होगा? ये Mechanical Energy है, ये भी Mechanical Energy है, तो Mechanical Energy final minus Mechanical Energy initial. तो ये भी क्या है, एक इंपॉर्टेंट क्या बोल सकते हैं रिलेशन है। ये बेसिकली क्या है, Work Energy Theorem का एक स्पेशल फॉर्म है, वो स्पेशल नहीं, ये डिफरेंट वाला स्पेशल, ये भी क्या होगा, हमेशा वैलिड होगा कि work done by all the forces except क्या, सूडो, एक्सेप्ट क्या, कौन सा फोर्स, कंजर्वेटिव फोर्स, वो किसके बराबर होगा, चेंज इन Mechanical Energy के बराबर होगा। इसको हम कैसे लिख सकते हैं कि work done by all the forces except Mechanical Energy, sorry except क्या, कंजर्वेटिव फोर्स, वो किसके बराबर होगा, चेंज इन Mechanical Energy के बराबर होगा। तो अगर हम इसको हम लैंग्वेज में लिख दें तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं ये रिलेशन को कि वर्क डन बाय जितने भी फोर्सेस हैं एक्सेप्ट कौन सा, कंजर्वेटिव फोर्स, जो कंजर्वेटिव फोर्सेस हैं उसके छोड़कर बाकी जितने भी के फोर्सेस हैं सबकी वजह से जो वर्क डन होगा वो किसके बराबर होगा, चेंज इन Mechanical Energy के बराबर होगा। और Mechanical Energy क्या होता है, kinetic energy plus potential energy का समेशन होता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, Mechanical Energy. और ये क्या होगा, work done by all the forces except, ध्यान रखना है कौन सा फोर्स, कंजर्वेटिव फोर्सेस जितने भी होंगे उसको हटा दो और बाकी जितने भी फोर्सेस सबके द्वारा जो वर्क होगा वो किसके बराबर होगा, उस ऑब्जेक्ट का चेंज इन Mechanical Energy के बराबर होगा। और Mechanical Energy क्या होता है, kinetic energy plus potential energy. तो हमने भी क्या देखा कि work done by all the forces, कहने का मतलब क्या कि non conservative work done by external force plus work done by pseudo force, ये सारे फोर्सेस की वजह से जो वर्क डन होगा वो किसके बराबर होगा, चेंज इन Mechanical Energy के बराबर होगा। या आप ऐसे बोल सकते हो कि kinetic energy final plus potential energy final minus kinetic energy initial plus potential energy initial, क्योंकि Mechanical Energy क्या होता है, kinetic energy plus potential energy का समेशन होता है।
अब हम देखेंगे यहाँ पर जो मेन टॉपिक की हम बात करना जो चाह रहे थे वो क्या था, Conservation of Mechanical Energy. वो क्या होता है, ये चीज कब कंजर्व रहेगा, Mechanical Energy कब कंजर्व रहेगा, जब ये चीज क्या हो, जीरो। तो ये चीज जीरो कब होगा, जब work done by non conservative force या ये बराबर हो किसके, work done by external force, ये किसके बराबर होगा, work done by pseudo force, और ये कितना हो जाए, जीरो हो जाए। क्योंकि ये जीरो होगा तभी क्या होगा, Mechanical Energy क्या होगा, कंजर्व होगा। क्योंकि change in mechanical energy zero कब होगा, जब ये चीज जीरो हो और change in mechanical energy zero, यानी कि Mechanical Energy क्या हो जाएगा, कंजर्व। तो हम बोल सकते हैं क्या, ये ध्यान रखना है, ये कंडीशन होना चाहिए। ये कंडीशन क्या है कि work done by non conservative, work done by external और work done by pseudo force क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तब क्या होगा, Mechanical Energy क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। जो Mechanical Energy है वो क्या रहेगा, कंजर्वेशन होगा, या Mechanical Energy का कंजर्वेशन होगा तभी होगा। और जब Mechanical Energy का कंजर्वेशन होगा, यानी इतना मतलब जीरो, यानी कहने का मतलब क्या कि जो Mechanical Energy फाइनल है वो किसके बराबर होगा, Mechanical Energy इनिशियल के बराबर होगा। तो mechanical energy final is equal to क्या होगा, Mechanical Energy इनिशियल। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि काइनेटिक एनर्जी फाइनल, क्योंकि Mechanical Energy क्या होता है, kinetic energy plus potential energy, तो ये फाइनल है, ये किसके बराबर होगा, kinetic energy initial plus potential energy initial. यही क्या है, Conservation of Mechanical Energy है। तो Mechanical Energy कब कंजर्व रहेगा, जब क्या हो, work done by non conservative, work done by external और work done by pseudo force क्या हो, जीरो। या फिर आप दूसरे लैंग्वेज में ऐसे भी बोल सकते हो कि सिर्फ किसकी वजह से वर्क हो, सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्स की वजह से अगर वर्क होगा, जो कंजर्वेटिव फोर्सेज हैं सिर्फ उसकी वजह से अगर वर्क होगा तो Mechanical Energy क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। तो इसका दूसरा कंडीशन आप ऐसे भी बोल सकते हो, ये ना बोल के आप ऐसे बोल दो कि क्या होगा, यहां पर क्या होगा, व्हेन जो वर्क हो वो किसकी वजह से सिर्फ हो, ओनली, या फिर आप ऐसे लिख दो only work done by conservative force, अगर सिर्फ ये होगा तब हम बोलेंगे क्या, ये क्या है, कंडीशन क्या है, इसको आप दूसरे लैंग्वेज में ऐसे बोल सकते हो कि only work done by conservative forces हो तब क्या होगा, Mechanical Energy कंजर्व रहेगा। या आप दूसरे लैंग्वेज में ऐसे बोलो कि work done by external force, work done by non conservative force और work done by pseudo force, ये सब जीरो होना चाहिए, तब क्या होगा, जो Mechanical Energy है वो क्या होगा, कंजर्व होगा। तो इसके लिए मेन कंडीशन क्या है कि ये, ये भी आप ये ध्यान रख लो कि सिर्फ वर्क किसकी वजह से हो, कंजर्वेटिव फोर्स की वजह से वर्क हो या कंजर्वेटिव फोर्सेस की वजह से वर्क हो, तब क्या रहेगा, Mechanical Energy कंजर्व रहेगा। तो इस पे हम कुछ एग्जाम्पल देख सकते हैं, इस पे क्या क्या एग्जाम्पल होगा वो हम देखेंगे। तो ध्यान रखना है कि कंडीशन कब होगा, Mechanical Energy कब कंजर्व रहेगा, जब क्या हो, जो वर्क हो ओनली किसके द्वारा हो, कंजर्वेटिव फोर्सेस के द्वारा हो, बाकी फोर्सेस के द्वारा वर्क डन क्या हो, जीरो हो, तब हम बोलेंगे क्या कि Mechanical Energy क्या है, कंजर्व है। चलिए तो इस पे हम क्वेश्चन करते हैं। हम लोग क्वेश्चन क्या हमारा, सिंपल सिंपल सा क्वेश्चन करते हैं अभी। इस पे बहुत सारे टफ भी क्वेश्चन बन जाएंगे इजी तरीके से। तो पहले हम इसको अप्लाई करने का तरीका आपको बताते हैं। तो जैसे मान लेते हैं कि हमारे पास क्या है, एक स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम है। यहाँ पे क्या है मेरे पास एक स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम है। ये हमारा क्या है, स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम है, जिसका मास मान लेते हैं कितना है, लेट से वन के जी है। और ये क्या है इसका, ये मान लेते हैं इसका नेचुरल लेंथ है। और यहां से ये कितना डिस्प्लेस्ड है, मतलब कितना इसको स्ट्रेच किए हुए हैं, वो कितना है, टू मीटर। तो हमें बताना है कि जब इसको हम रिलीज करेंगे तो जब ये कहाँ पे आ जाएगा, ये जब वन मीटर अपने नेचुरल पोजीशन से अंदर आ जाए, यानी कंप्रेस हो जाए वन मीटर, तो हमें बताना है कि इस केस में, कौन से वाले केस में, इसको लेट से मान लेते हैं सिनेरियो ए, इसको मान लेते हैं सिनेरियो बी, तो यहां पर इसका वेलोसिटी कितना होगा या स्पीड कितना होगा। तो क्वेश्चन क्या है कि find out, find out the speed of the block, जो कि हमारा एक केजी का है, when, when the spring is compressed compressed by 1 metre. अगर 1 मीटर से अगर कंप्रेस्ड हो जाएगा, कहने का मतलब ये कितना हो, कितने से कंप्रेस हो नेचुरल लेंथ से 1 मीटर, तब उसका वेलोसिटी या स्पीड कितना होगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। तो कैसे सॉल्व करना है, देखो यहाँ पर जो वर्क हो रहा है वो किसकी वजह से वर्क हो रहा है। यहाँ पर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स है, उसकी वजह से वर्क ऐसे जीरो हो रहा है, लेकिन वो भी क्या है, कंजर्वेटिव फोर्स है, नॉर्मल है, तो नॉर्मल क्या है, अपवर्ड लग रहा है, वो कंजर्वेटिव नहीं है, बट क्या उसकी वजह से जो वर्क है वो क्या है, जीरो है। यहाँ पर जो वर्क हो रहा है किसकी वजह से हो रहा है, जो स्प्रिंग फोर्स है उसकी वजह से हो रहा है। और स्प्रिंग फोर्स कैसा फोर्स है, कंजर्वेटिव फोर्स है। तो जब स्प्रिंग फोर्स क्या है, कंजर्वेटिव फोर्स है, तो यहाँ पर वर्क डन किसकी वजह से हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्स की वजह से हो रहा है। तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो क्या है, Mechanical Energy क्या होगा, कंजर्व होगा। तो यहाँ पर किस, क्या, कैसे हमने कंजर्व कराया Mechanical Energy, क्यों कराया कि यहाँ पर क्या है, ओनली जो वर्क डन है वो किसके द्वारा है, सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्स के द्वारा है। यहाँ पर सिर्फ एक ही कंजर्वेटिव फोर्स है जिसकी वजह से वर्क हो रहा है, दो भी होता तब भी हम कंजर्व करा देते, लेकिन ध्यान रखना है सिर्फ और सिर्फ वर्क डन किसकी वजह से होना चाहिए, कंजर्वेटिव फोर्सेस की वजह से वर्क होना चाहिए। यहाँ पर क्या है, only work done by conservative force है या कंजर्वेटिव फोर्सेस है, यहाँ पे एक ही फोर्स है, चूंकि हमें पता है कि सिर्फ स्प्रिंग फोर्स ही लग रहा है, तो यहाँ पर क्या होगा, Mechanical Energy क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। या फिर आप ऐसे कर दो कि यहाँ पे क्या होगा, Conservation of Mechanical Energy होगा। कंजर्वेशन ऑफ क्या होगा, Mechanical Energy. और Conservation of Mechanical Energy क्या होता है कि जो Mechanical Energy फाइनल है वो किसके बराबर हो, Mechanical Energy इनिशियल के बराबर, या इसको आप लिख सकते हो kinetic energy final plus potential energy final is equal to kinetic energy initial plus potential energy initial. अब देखते हैं जो हमारा Mechanical Energy फाइनल, कहने का मतलब जो काइनेटिक एनर्जी फाइनल, फाइनल कहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, है कि नहीं। तो यहाँ पे क्या होगा, इसको जब हम ये करेंगे, हमें नहीं पता कि यहाँ पे कितना वेलोसिटी है, तो हमने मान लिया कि इसका वेलोसिटी कितना है v। तो क्या हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी इस केस पे, जो बी वाला केस है, जो फाइनल पोजीशन है, वहां पे कितना होगा, हाफ एम बी स्क्वायर। और potential energy क्या होता है स्प्रिंग की वजह से, हाफ के एक्स स्क्वायर।
इसका मान लेते हैं स्प्रिंग कांस्टेंट के है, हमने बताया नहीं था स्टार्टिंग में, तो क्या हो जाएगा के एक्स कितना है वन, तो हो गया वन का स्क्वायर। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी कितना है जीरो, potential energy कितना होगा हाफ के एक्स स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो बेसिकली ये हाफ हाफ कैंसल, ये क्या हो गया एम वी स्क्वायर, ये हो गया के और ये कितना हो गया फोर के। तो एक के कैंसल एक कम हो जाएगा तो क्या हो जाएगा एम वी स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा थ्री के के, तो ये वी स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा थ्री के बाय एम। इसलिए जो v है वो किसके बराबर हो जाएगा under root three K by M. तो ये क्या हो जाएगा।